तेलंगाना के मुख्यमंत्री और भारत राष्ट्र समिति BRS के अध्यक्ष के चंद्रशेखर राव गुरुवार दोपहर दिल्ली के वसंत विहार में पार्टी के केंद्रीय कार्यालय भवन का उद्घाटन करेंगे। पार्टी कार्यालय पिछले दिसंबर से सरदार पटेल मार्ग पर एक अस्थायी सुविधा से संचालित हो रहा है। पिछले साल 21 साल पुरानी तेलंगाना केंद्रित पार्टी को BRS के रूप में फिर से नामित करने के बाद नेताओं का मानना है कि पार्टी की राष्ट्रीय आकांक्षाओं और विस्तार को राष्ट्रीय राजधानी में एक केंद्रीय पार्टी कार्यालय खोलने के साथ तेज किया जाएगा। चार मंजिला इमारत तेलंगाना के बाहर पार्टी की गतिविधियों का केंद्र होगी। BRS किसानों के शासन को लाकर देश के व्यापक विकास का एजेंडा रखता है और अपनी जनसभाओं में अब की बार किसान सरकार के नारे को दोहराता है। ग्यारह हजार वर्ग फुट क्षेत्र में फैले इस भवन का निर्माण वास्तु अनुपालन के अनुसार किया गया है। पार्टी के एक नोट में कहा गया है कि KCR ने अनुष्ठान और विशेष पूजा करके कार्यालय का उद्घाटन किया। सड़क एवं भवन निर्माण मंत्री प्रशांत रेड्डी और राज्यसभा सांसद जोगिनापल्ली संतोष कुमार दिल्ली में BRS भवन के निर्माण से जुड़े कार्यों और उद्घाटन गतिविधियों की निगरानी लगातार कर रहे हैं। KCR और अन्य नेताओं के लिए कार्यालय कक्ष एक सम्मेलन कक्ष के साथ पहली मंजिल पर है। भूतल पर कैंटीन, रिसेप्शन लॉबी और महासचिवों के लिए चार कक्षों की व्यवस्था की गई है, जबकि निचले तल पर एक मीडिया हॉल और नौकरों के क्वार्टर होंगे। दूसरी और तीसरी मंजिल पर कुल 20 कमरे उपलब्ध हैं, जिसमें पार्टी अध्यक्ष, कार्यकारी अध्यक्ष और अन्य के लिए एक सुइट भी शामिल है।